हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सब लोग अच्छे होंगे। आज मैं जिन फूलों के बारे में बात करूंगी वो है ये gerbera का plant. ये बहुत खूबसूरत फूल देता है और पूरे साल ये फूल देता है, लेकिन इसमें एक बुरी बात होती है कि इसमें फंगस बहुत जल्दी लग जाता है। जब हम नर्सरी से इस पर इसे परचेज़ करके लाते हैं तो इसमें काफ़ी टाइम तक तो अच्छे फूल खिलते हैं, लेकिन उसके बाद ये धीरे धीरे इसमें फंगस का अटैक होकर के और ये धीरे धीरे ख़त्म हो जाता है। तो मैंने भी ये चार प्लांट ख़रीदे थे ये कि जो मुझे हंड्रेड रुपया ईच ये मिला था। ये प्लांट वाकई में हर जगह महंगा होता है, तो हमारे यहाँ पे हंड्रेड रुपीज़ में मिला था। तो लेकिन ये धीरे धीरे फंगस लग गई इसमें और पूरी तरह से मरने लग गया। तो आज मैं इसे बचाने के लिए कोशिश कर रही हूँ। मैंने क्या किया है कि यहाँ पे एक बकेट में पानी ले लिया है, पाँच लीटर के करीब पानी है, जिसमें कि आपके प्लांट अच्छे से डूब जाएँ, इतना पानी लीजिए। और उसमें मैंने मिला लिया दो चम्मच फंजीसाइड का मिला लिया और सारे प्लांट निकाल करके मैंने इसमें डुबो दिए हैं। इसमें जितनी भी पुरानी पत्तियाँ थीं जो कि फंगस के अटैक में थी और जितनी भी ख़राब हुई रूट्स थी, उन सबको मैंने हटा लिया है। जो पत्तियाँ जो थोड़ी बहुत फंगस के अटैक में थी उन्हें मैंने नहीं रिमूव किया है, क्योंकि फिर उसमें पत्तियाँ ही नहीं बचती। पत्तियाँ मेरे प्लांट में बहुत कम बची थी। अब मैं इसे ऐसे ही भिगो करके इसको कम से कम पंद्रह मिनट के लिए ऐसे छोड़ दूँगी। देखिए सारे प्लांट मेरे डूब चुके हैं और इसे मैं पंद्रह मिनट के लिए ऐसे ही सेमी शेड एरिया में रख दूँगी और उसके बाद पंद्रह मिनट के बाद मैं इन प्लांट्स को निकाल लूँगी। देखिए पंद्रह मिनट हो चुके हैं और मैंने इस प्लांट को इस तरह से देखिए साफ़ करके इसकी रूट्स को अच्छे से, और ये देखिए ये देखिए दो चार पत्तियाँ इसमें बची हुई हैं, इसको निकाल करके मैंने रख लिया। और इसे मैं एक न्यूज़पेपर में सेमी शेड एरिया में कम से कम पंद्रह मिनट या बीस मिनट के लिए या आधे घंटे के लिए जितने में ये आसानी से सूख जाएं उस तरह से। देखिए इसमें मैंने इसकी सारी लीव्स अलग नहीं की, क्योंकि सारी ही लीव्स में इसमें फंगस का अटैक था, लीव्स ख़राब हो रही थी, लेकिन फंजीसाइड की वजह से इसमें फंगस अब असर नहीं करेगा। और इस वाले प्लांट में तो शायद दो ही पत्तियां बची हुई हैं। तो इस तरह से मैंने इनको सबको निकाल के मैं इसको अब सुखा लूँगी। इस वाले प्लांट में भी बहुत कम पत्तियाँ बची हुई हैं, तो ये शायद एक पत्ती बची है या दो पत्तियाँ बची हैं। तो इन सबको मैं ऐसे करके इसमें सुखा लूँगी कम से कम पंद्रह बीस मिनट के लिए। और उसके साथ ही अब मैं अपनी मिट्टी तैयार करूँगी। तो मिट्टी लेने के लिए मुझे मुझे मैंने लिया है, इसमें एटी परसेंट कोकोपीट का यूज़ किया और ट्वेंटी परसेंट कंपोस्ट का। कंपोस्ट कोई भी ले सकते हैं आप, वर्मी कंपोस्ट हो तो बेटर है, अदरवाइज़ आप काउडंग भी ले सकते हैं, लेकिन बहुत अच्छे से डिकम्पोज होना चाहिए। और जो कोकोपीट है वो अच्छे से वॉश्ड होना चाहिए, धो करके आप उसे यूज़ कीजिए।
और इन दोनों को मिलाकर, अगर आपके पास परलाइट है तो परलाइट भी इसमें मिला लीजिए, मेरे पास नहीं था तो मैंने नहीं मिलाया। इन दोनों को मिक्स करके अच्छे से फिर इसमें आप प्लांट को लगा दीजिए। लेकिन याद रखिए कि इसमें सिर्फ रूट्स आपने अंदर डालनी है और इसका क्राउन एरिया बाहर रखना है। मीन्स सिर्फ नीचे की रूट्स आप दबाइए, बहुत ज़्यादा प्लांट को अंदर को प्रेस मत कीजिए क्योंकि वहाँ से फिर वो फंगस के अटैक में आ सकता है। तो ये रहा मेरे चार महीने बाद का इसका प्लांट का रिव्यू, जो कि प्लांट मेरे काफ़ी हेल्दी हो चुके हैं। और इसको अब प्लांट करने के बाद मैंने इसको एक शेडी एरिया में रख लिया था एक हफ्ते के लिए। और उसके बाद मैंने इसे पन एक हफ्ते के बाद मैंने इसे ऐसे एरिया पे रखा जहाँ पे मॉर्निंग की सनलाइट इसे मिल रही थी, लेकिन डे की हार्श जो सनलाइट है इसे इस पर नहीं पड़ रही थी। और एक महीने के बाद फिर मैंने इस पर एन पी के का स्प्रे किया, twenty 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 N P K का स्प्रे किया। और उसके बाद अब इसकी केयर की बात करते हैं तो इसको बहुत ज़्यादा पानी मत दीजिए, जैसे हाथ में पकड़ने के बाद ये हाथों पे चिपकनी नहीं चाहिए इसकी मिट्टी। और इसकी लीव्स को पलट के देखते रहिए कि इसमें किसी तरह के फंगस का या इंसेक्ट का अटैक ना हो। और इसकी जो भी लीव्स मिट्टी पे टच हो रही हैं तो उसे आप रिमूव करते रहिए, क्योंकि वहीं से फिर फंगस का अटैक होता है। और इसमें पंद्रह दिन में एक बार फंजीसाइड का भी आप स्प्रे कर दीजिए ताकि इसमें फंगस अगर आ चुका है तो वो भी ना रहे। मेरी इस प्लांट की लीव्स कुछ कुछ ख़राब हो रही हैं क्योंकि यहाँ पे बारिश हुई थी एक दो दिन के लिए, तो उस वजह से कोकोपीट गीला रह गया था। तो आजकल धूप खिली है तो मैंने इसे धूप में रख दिया, ऊपर की जो इसकी लेयर है मिट्टी की उसे थोड़ा हिला करके ताकि वो सूख जाए जल्दी। तो इस तरह से आप भी अपने प्लांट की केयर कीजिए तो ये साल भर आपके साथ रहेगा। और इसकी फर्टिलाइज़र की बात कर ली है कि इसे पंद्रह दिन में आप एक लीटर पानी में आधा चम्मच fertiliser N P K nineteen nineteen ninety या ट्वेंटी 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 एक लीटर पानी में आधा चम्मच घोल करके इन पे स्प्रे कर दीजिए। फूलों पे नहीं कीजिए, सिर्फ पत्तियों पे कीजिए और फंजीसाइड का स्प्रे कीजिए पंद्रह दिन में। और देखिए आपके प्लांट भी इसी तरह से हेल्दी होंगे और कितने खूबसूरत लग रहे हैं। इसमें दो कलर अभी खिल चुके हैं, बाकी के दो कलर खिलने बाकी हैं। और इसको सेमी शेड एरिया में रखना है, दिन की हार्श लाइट में इसको बिल्कुल नहीं रखना है। तो ये आपके साल साथ हमेशा रहेगा और इसमें अच्छे से फ्लावरिंग होती रहेगी। तो आपको कैसी लगी मेरी वीडियो? अगर ये इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए। Thank you.